प्रेंड्स वेलकम आवर चैनल Fly High Learning हम लोग ने लास्ट लेक्चर में कि अम लोग ने लास्ट लेक्चर में क्न्स्ट्ट्यूशन के पार्ट 1 को देखा था जिसमें मैंने वं न से लेकर के 4 आर्टिकल को कवर किया था जो Indian Constitution का Part 2 है वो Indian Citizenship से डिल करता है नागरिकता से डिल करता है ठीक है जिसके अंतरगात हम लोग Article 5 से लेकर 11 तक पढ़ेंगे और After that जो Part 3 होता है वो Fundamental Rights है जिसमें 12 से लेकर के 35 तक Articles Fundamental Rights से डिल करते हैं ठीक है फ्रेंट्स तो आज का जो हम लोग लेक्चार सुरू करने जा रहे हैं वो होगा Indian Citizenship सबसे पहले Article 5 की बात कर लेते हैं तो इस समभिधान में कौन से लोग नागरिक हो सकते हैं और किन लोगों की नागरिकता को छीना जा सकता है टर्मिनेट किया जा सकता है इसके बारे में Article 5 से लेकर के 11 तक डिल किया गया है जो Article 5 है 6 है 7 है और 8 है ठीक है ये किन किन लोगों को नागरिकता कैसे कैसे मिल सकती है उसके बारे में इसके बारे में जो 9, 10 and 11 आर्टिकल है ये आर्टिकल डिल करता है कि नागरिकों के अधिकार को कब वापस लिया जा सकता है ठीक है वो कौन से कंडिशन है अगर नागरिक कैसे भी हैब करते हैं अनलॉफुल एक्टिविटीज करते हैं तो उनके अधिकार को सीच किया जा सक इसके अलावा हम लोग इंडियान सिदिशन सिप लिफाइब की नागरिकटा कर सकता है और कैसे उनकी नागरिक्ता को टरमिनेट किया जा सकता है तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे ठीक है अब आर्टिकल 5 के बारे में हम लोग बात करते हैं तो आर्टिकल 5 का आप सीधा सा मतलब बस इतना समझिए कि यह जो आर्टिकल है वो person domicile in India जो लोग भारत के संविधान के बनने से पहले से इंडिया में रह रहे हैं उनके बारे में यह बात करता है ठीक है तो संविधान के प्रारंवपन नागरिक्ता इसके अंतरगत यह बात कही गई है कि वो सारे व्यक्ति यानि एक डेट अप या रखिए कि 26 जन्वरी 1950 से भारतिये संविधान लागू हुआ ठीक है तो जो व्यक्ति यानि कोई भी व्यक्ति यानि प्रतेक व्यक्ति जो भारत के छेतर में रह रहा है या अधिवास है जिसका रिसिदेंस है ठीक है जो या तो भारत के राजिशेतर राजिशेतर का मतलब है कि कहीं भी पूरे भ भारत के राजिश्यत्र में कोई भी व्यक्ति जन्मा हो या जिसके पैरेंट्स भारत के राजिश्यत्र में जन्मे हो या कोई भी व्यक्ति जो 26 जन्वरी 1950 के ठीक पहले से पांच वर्स से भारत में अस्थाई तोर से निवासी रह रहा हो वो सब क्या होंगे इस आर्टिकल के वो तीन चीजों से डील कर रहा है या तो वो व्यक्ति खुद भारत में जन्मा हो ठीक है या उसके पैरेंट्स पैरेंट्स का मतलब क्या हो गया कि उसके माता-पिटा में से कोई भी भारत में जन्मा हो या वो व्यक्ति कोई भी व्यक्ति जो 26 जन्वरी 1950 के ठीक पहले से 5 वर बारत में रहा है, 26 जनवरी 1945 से जो भी व्यक्ति भारत के राजिश्यतर में निवास कर रहा है, वो सब के सब इस आर्टिकल के अंतरगत के आउंगे भारत के नागरिक होंगे, अब 26 जनवरी 1945 का मतलब तो हो गया कि उसे में भारत तो डिवाइट था नहीं, क्योंकि भारत के डिवीजन 1947 में तो इसी के अंतरगत अब भारत के राजिशेतर हैं इसके अंतरगत जो वेक्ति राड़ा है भारत के राजिशेतर हैं जैसे अगर माल लिए कि अगर कोई वेक्ति पंजाब जो पाकिस्तान के हिस्से में है अगर वहां पे राड़ा है तो भारत का नागरिक नह चलते हैं अपने आर्टिकल 60 ओर फ्रेंड्स आपको यह जो नोट में लिखा हुआ है नोट इसको आपको ध्यान रखना है सिर्फ इसी चीज को आप ध्यान रखिए तो काफी है क्योंकि आपसे एक्जाम में जो सवाल पूछे जाएंगे तो यह पूछा जाएगा या पूछे जाते हैं पूछे गए हैं कि भारतिय संभिधान का कौन सा आर्टिकल है जो नागरिक्ता के संदर में डील करता है वैसे लोगों से जो माइग्रेट हुए हैं पाकिस्तान से इंडिया में ठीक है तो वो आर्टिकल 6 डील करता है तो यह आप याद रखेगा उसी तरीके से ज अब एक बार इसको पढ़ लेते हैं लोग बोल रहा है आर्टिकल 6 में पर्सन हो माइग्रेटेग टू इंडिया फ्रॉं पाकिस्तान मलग वैसे सभी लोग जो माइग्रेट हुए कहां से पाकिस्तान से इंडिया की और माइग्रेट हुए हैं और इसके रिए इन्होंने जो पैरेंट्स मतलब मातापिता में से कोई भी या उसके दादा दादी नानानी यानि ग्रेंट पैरेंट्स में से कोई भी अंडिवाइडेट इंडिया में अगर बार धुँआ है तो वो क्या आजाएगा आटोमेटिक भारत का नागरिक हो जाएगा ठीक है इसके अलमा दो सर तोर है अगर कोई व्यक्ति 19th of July 1948 से पहले भारत आ गया है ठीक और मामली रूप से मतलब की भारत में रह रहा है निवासी के तोर पर रिसाइट्स कर रहा है रह रहा है तो वो क्या आजाएगा भारत का नागरिक हो जाएगा लेकिन अगर कोई व्यक्ति 19th of July 1948 के बाद आया है भारत में ठीक है क्योंकि इस समय तक इंडिया डिवाइड हो चुका था अब इसके बार अगर कोई व्यक्ति आया है तो उसको यहां पर कंडिशन यह है कि 6 मंत पहले रहना पड़ेगा और उसके बार वो क्या होगा कि एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म बढ़ेगा और उसके यह डेट है उनिश्ट जुलाई 1948 इससे पहले और बाद में यह डिल करता है मतलब कि अगर 19 जुलाई 1947 से अगर पहले आ करके भारत में रहर आया है तो सिर्फ यहां पर रहर आया है तो ही वो भारत का नागरिक हो जाएगा लेकिन अगर इसके बाद आया है तो उसको पहले 6 मन्त राना पड़ेगा और उसके बाद में रेजिस्ट्रेशन के थूँ भारत का नागरिक हो सकता है ठीक है फिर उमीद करता हूँ कि आप समझ गया होंगे चलते अपने नेक्स्ट आर्टिकल कीओ नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल 7 सबसे पहले तो आप यह ध्यान रखिए कि यह जो आर्टिकल है यह वैसे व्यक्तियों से डील करता है जो पहले माइग्रेट हुए पाकिस्टान में और फिर वहाँ से इंडिया में वापस आ गए ठीक है तो यह कैसे लोग मतलब कि a person migrated to पाकिस्टान बट लेटर रिटर्ण ठीक है पहले तो पाकिस्टान गया लेकिन वहाँ फिर मन नहीं लगा या कारण जो भी मन लगा हो या वहाँ से मार पीट कर भगा दिया गया हो क्योंकि उसमें बहुत सारी समस्याय चल रही थी दोनों देशों के बीच इंटरनल मेंटर काफी खड़ाब थे इंटरनल रिलेशन हाला कि आज भी दोनों देशों के विच्छी रिलेशन उतने बेहतर नहीं है लेकिन उस समय बदतर थे ठीक है तो इसलिए इस आर्टिकल को इंक्लूड किया गया इंडियन कंस्टियोशन में आर्टिकल सेवन केंटर अब यह क्या कर करता है कि कोई भी व्यक्ति अगर एक मार्च 1947 के बाद पाकिस्तान गया ठीक है एक मार्च 1947 उसको ध्यान रखिएगा कि एक मार्च 1947 के बाद पाकिस्तान गया और उसके पिर इंडिया वापस आ गया ठीक है रिशिटल्मेंट तो उसका क्या है रिशिटल्मेंट हो सकता है इ इंडिया से पाकिस्तान गए हैं और फिर वहाँ से return वापस आ गए हैं चलते अपने next article क्यों next article है article in ये article वैसे लोगों से deal करता है जिनका origin इंडिया में है ठीक है लेकिन वो outside इंडिया के बाहर आ रहा हैं जैसे example के तॉर पर रखिए तो आज जितने भी भारतिये मूल के नागरिक है भारतिये मूल के या एक वर्ड आप सुनते हैं यह पी आई ओ पी आई ओ का मतलब होता है पर्सन ओफ इंडियन ओरिजिन पर्सन ओफ इंडियन ओरिजिन अब इनके कहने का मतलब क्या है कि वैसे व्यक्ति जिनके माता पिता यानि पैरेंट्स या ग्रांट पैरेंट्स ठीक है ग्रांट पैरेंट्स में दादा दादी नाना नानी कोई भी अंडिवाइडेड इंडिया में रह रहा था लेकिन वर्तमान में वो अभी किसी दूसरे देश में है ठीक है अभी वर्तमान म आउटसाइड है तो उन लोगों के लिए प्रोविजन किया गया है वो आर्टिकल एट उनसे डिल करता है ठीक है फ्रेंड्स इसको हम लोग डिटेल में 1955 के सिटिजन्सिप एक से देखेंगे जो एट टाइम्स अभी तक इसमें संसोधन किया जा सक चुका है अब एक बार देख लेटे हैं कि जो सिटिजन्सिप का है टर्मिनेशन वो उसके लिए कंट्टिूशन में क्या प्रोविजन है कंट्टिूशनल प्रोविजन ठीक है तो सबसे पले यहाँ पर देखिए कि कोई भी व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा अगर वो कुछ ऐसा काम कर रहा है तो देख लेते हैं कि कौन-कौन से भारत के नागरिक नहीं हो सकते हैं ठीक है अगर वो वोलेंटरी एक्वाइड अगर अपनी मर्जी से वो किसी दूसरे देश की सिटिजन्सिप को धारन करता है तो वो भारत का नागरिक अटोमेटिक नहीं होगा ठीक है तो इस आर्टिकल से कौन डिल करता है वो आर्टिकल 9 इससे डिल करता है कि अगर कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से वोलेंटरी अगर दूसरे देश के सिटिजन्सिप को धारन करता है तो वो भारत का नागरिक नहीं होगा या वैसा कोई भी व्यक्ति ठीक है भारतात का सिटिजन नहीं होगा जो अगर कोई पार्लियमेंट अगर कोई लौ बनाती है और उसके अंतरगात वो उससे बाहरन हो जाता है ठीक तो उसके अंतरगात अगर पार्लियमेंट दोड़ा बनाये गए लौ के अंतरगात वो भारत क नागरिक नहीं होगा इसके लिए आर्टिकल 13 से डिल करता है और जो आर्टिकल 11 है वो ये बात कहता है कि पार्लियमेंट को पावर है अब एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि जो पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों की जो हम लोग बात किये हैं इसमें सारी की सारी सक्तिक इसके कोई वो नयान कानून बनाता है एक्विजीशन के लिए मतलब कि citizenship के एक्विजीशन के लिए तर्मिनेशन के लिए ठीक है तो वो सारा का सारा पावर किसके पास है पार्लियमेंट के पास है डैट मिस कह सकते हैं कि नागरिकता का जो अधिग्रहन या एक्विजीशन या ना दोनों को के लिए नया नियम बनाने की जो सकती है वो पार्लियामेंट की है ठीक है इससे डील करता है आर्टिकल 11 इसको ध्यान रखिएगा चलते अपने नेक्स्ट आर्टिकल की ओड़ अब सबसे पहले तो एक चीज आप यहीं जाने लिए कि भारत के कोई परसे नगर आता ह है माल लिए कि अभी बहुत दिन से एक व्यक्ति है नाम उनका मैं अभी तारेट फता है तारेट फता एक व्यक्ति है ठीक है यह बलुचिस्तान प्रोविंस के हैं यह बलुचिस्तान प्रोविंस के इन्होंने या इस प्रांद के बहुत सारे लोग यो हैं वो भारत में अर बलुचिस्तान में नहीं रहना चाहते हैं यह भारत में रहना चाहते हैं ठीक है तो इसके लिए एक प्रोभीजन है यह क्या हो जाएंगे भारत के लिए जब तक इनको नागरिकता नहीं मिलती है तब तक यह एलियन हो जाएंगे अब एलियन कौन से एलियन जो है भारत के ना डूसरी बात कि अगर भारत यानि इंडिया और बलुचिस्टान अगर myś अगर कोई भारत का नागडिक हो जाता है तो नाओरिक खोने के तोर पर उसके cu graph राइट्स हैं वो राइट्स के बारे में हम लोग देख लेते हैं हलाकि यह सब लगबख fundamental राइट्स हैं जिसके बारे में हम लोग आगे detail में डिसकस करेंगे पार्ट 3 में ठीक है फिलाल आप इतना ध्यान रखिएगा क्योंकि कई बार यह सवाल पूछ लेता है कि भारतिये संभिधान के जो fundamental राइट्स हैं इसमें से कौन-कौन से राइट्स Indian citizen के लिए हैं और कौन से राइट्स सभी व्यक्तियों के लिए हैं तो जो आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30 हैं यह आर्टिकल यानि पांच आर्टिकल जो है वो डील करते हैं Indian citizenship से भारत के सिर्फ नागरिकों के लिए है इसका दावा कोई भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक है नहीं कर सकता है सुप्रीम कोटिमेंट ठीक है तो वो राइट्स कौन से हैं सबसे पहला राइट्स है कि और समानता के अधार पर कोई भीरभाव नहीं होगा राइट अगेंस्ट डिस्क्रिमीनेशन ये जो डिस्क्रिमीनेशन का भीरभाव है वो आर्टिकल 15 में पांच रहार पड़ है किया हुआ जिसको हम लोग आगे देखेंगे तो ये आर्टिकल 15 सरकारी नोप्रियों में पबलिक एप्लाइमेंट म में और इसके बाद इस पर रिस्टिक्शन लगाए गए है अधरपाइच आर्टिकल में ठीक है तो राइट टू फ्रीटम जो है ये आर्टिकल से डिल करता है आर्टिकल 19 और ये भी सिर्फ भारत के नगडिकों को ही ये अधिकार मिले हुए है जो कल्चरल एन एजुकेशन राइट है वो भी भारत के नगडिकों को मिला हुआ है जो आर्टिकल 19 और 30 के अंतरगत आता है राइट वोट ये राइट वोट एडल्ट सफ्रेज व्यस्क मताधिकार ठीक है ये भी सिर्फ भारत के नगडिक ही लोग सभा या लेजिसलेटिव एसेंबली विधान सभा में मताधिकार कर सकते हैं यानि मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं वोट का प्रयोग कर सकते हैं तो ये आर्टिकल 326 से आता है फिर जो व्यक्ति भारत का नगडिक है वहीं व्यक्ति MP और MLA का चुनाओ लर सकता है यानि कि लोग रवारत का नागरिक है उसके लिए कुछ पोस्ट को के बारे में कहा गया कि इस पोस्ट को सिर्फ और सिर्फ भारत का नागरिक है इंडियन शिटिजन्स जो है वहीं कर सकते हैं जैसे ठीक है इसके आधे पराइम मिनीस्टर फिर जो MP होते हैं एमेले होते हैं इसके अलवा जो बहुत सारे डो तीन ओफिसेर सॉर्स आउर्स हैं जो जो feel के अधिकारी हैं यह सब यह सब से कौन डिल करता है यह सब और भारतिय नागरी की यह सब बन सकते हैं यह सब अधिकार भारतिये नागरी को दिया गया है तो आप से कई बार जो होता है कि यह पूछ सकते हैं चार को टेशन दे देंगे और बोल देंगे कि इसमें से कौन से अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारतिये नागरी को होता है दोनों के थूप प्रेसिडेंट बन सकते हैं दोनों व्यक्ति जो इस प्रोसीजर से इंडियन सिट्जंशिप की नागरिक्ता जो धारन किये हैं वो इलिजिबल है प्रेसिडेंट बनने इस मलब की 26 जनरी नहीं 150 को भारत का समयधान जब लागू हो गया तो इसके बाद बहुत सारे प्रिवरतन आ रहे थे तो 1955 में एक एक्ट बनाया गया जो संसर से पास हुआ परलियामेंट से पास हुआ यानि परलियामेंट ही इससे डील कर सकता था और यह आर्टिकल 11 में यह बात कही गी थी तो इसने एक भारत की संसर ने शिटिजन्सी फैक्ट 1955 को पारित किया जिसमें अब तक एट टाइम संसोधन हो चुके हैं चिर्फ एक कोटेशन को आप धयार रकिएगा इस एक स्टेटमेंट को कि भारतिये सिटिजन्सी पैक्ट में अब तक 8 टाइम संसोधन हो चुके हैं तो 1957 में यह संसोधन हुआ है 1960 में संसोधन हुआ है 1985 में संसोधन हुआ है 1986, 1992, 2003, 2005 and 2015 ठीक है मतलब यहां पर 3 साल के बाद हुआ है 3 years after 3 years यहां पर 25 years, after that 1 years, 6 years and 11 years और 2 years और 10 years ठीक है मतलब कि आप याद रखेंगे यह आपसे नहीं पुछेंगे लास्ट टाइम जो एमेंड हुआ था 2005 में और 2000 के बाद 3 टाइम से एमेंड हुए है 2003, 2005 and 2015 में तो इसको आप ध्यार रखेंगे कि एड टाइम यह एमेंड अब तक हो चुका है चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल के जो अब जो 1955 का जो एक्ट है ठीक है citizenship एक 1955 ठीक इसमें कुछ इंपोर्टेंट प्रोविजन किये गए है acquisition of citizenship के लिए यानि इसके लिए जो हिंदी में word आएगा वो आएगा नागरिकता का अधिक रहन किया जा सकता है ठीक तो जन्म के अधार पर इसमें पांच तरीके कवर नहीं पले तो आप यहीं यार रखिए कि 5 वेज हैं यह वेज हैं by birth by descent यानि once के अधार पर by registration फिर नेचुरलाइजेशन और इनकोरप्रेशन ओफ ट्रेटरी ठीक अब देखते हैं कि by birth के अधार पर क्या है यह कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति 26 जन्वरी उनीस अपचास के बाद भारत के एडाज इच्छेतर में पैदा हुआ है तो वह भारत का नागरिक होगा by birth ठीक है लेकिन कोई भी व्यक्ति जो 1 जुलाइ 1987 यानि 1 जुलाइ 1987 से पहले भारत में पैदा हुआ है तो इसके लिए जरूरी है कि उसके parents से कोई एक ठीक है हुआ है तो इसके parents ठीक है और जो इसके यह खुद है इंसेल्फ ठीक है इन दोनों के लिए जरूरी है कि वह भारत स्वतंत्र भारत में पैदा हुआ हो समझे जो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा इसके लावा बाइबर्द की बात करते हैं तो एक अप्वाद सब exception है कि जो हमारे यहां अगर मालिए कि अमेरिका का राज़दूत है ठीक है अमेरिका की MBC है तो अमेरिकन MBC का कोई बच्चा अगर भारत में पैदा होता है तो वह बाइबर्थ भारत का नागरिक नहीं होगा और एक चीज़ तो आप ये भी जान लिए कि जो अमेरिकन MBC है वो अमेरिका के राज़दूत के अंतरगत आता है ना कि भारत के राज़दूत के अंतरगत ठीक है उसी तरीके से भारत के जितने भी जगापर MBC है वो वहाँ पर भारत के राज़दूत के अंतरगत आता है ऐसा ये ट्रिटी किया गया है ऐसा एक समझोता है इन समझोते के यहां थिए पैड़िक होते हैं यहां के नागडिक नाओंगे तो इतना बात अब ध्यान रखिएगा ठीक है अब आगे चलते हैं कि वंस के अधार पर कौन से लोग हैं जो भारत के नागडिक हो सकते हैं तो एक बात आप यह याद रखिए कि कोई भी व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 के बाद पैदा हुआ हो ठीक है लेकिन 10th of December 1992 के पहले पैदा हुआ हो ठीक है भारत के राजी सेत्र में तो वो क्या हो जाएगा भारत का नागरिक होगा बंस के अधार पर ठीक है बंस के अधार पर लेकिन कोई भी व्यक्ति जो 10th of December 1992 के बाद पैदा हुआ हो यहाँ पर यह आफ्टर पैदा हुआ हो लेकिन 3 December 2004 से पहले पैदा हुआ हो ठीक है यहाँ पर भी फोर रख लिए तो उसके लिए जरूरी है कि इसके जो पैरेंट्स है उन पैरेंट्स का भी भारत में पैदा होना जरूरी है यानि भारत में उनका भी जन्वा हो उनके माथा पिता का जन्वी भारत में हुआ हो अगर कोई विक्ति 3rd of December 2004 के बाद अगर भारत में पैरा हुआ है ठीक तो फिर वहीं बात है कि इसके पैरेंट्स और उसको खुद को भारत का नागरिक होना चाहिए होगा वो ठीक है तो इसको आप ध्यान रखेगा इसमें दो डेट इंपोर्टेंट है 26 जन्वारी फिर बाइट अगर कोई वी विगति दलिकेशन के लिए अप्लिकेशन करता है और वह से पहले अप्लिकेशन से पहले भारत में चोंतर मात तक अस्थाई निमास निमास कर रहा है तो इसके बाद लेखला और भारत की सन्ट्रल गॉर्र्णमेट इसको एप्रूब करती है या सर्टिफिकेट को मान लिया जाए तो भारत सरकार या सेंट्रल गवर्यमेंट अगर उसको एक्सेप्ट कर लेती है तो उसके बाद वह भारत का नेचुरल लागरी हो जाएगा और ये राष्टपती के चुनाव में भाग ले सकता है तो ध्यान रखिएगा कि बाई बर्थ जो जाए तो अगर भारत मान लेते हैं कि भारत को गुस्सा आ गया ठीक है और इसका मूट खड़ा गम और इलक्या गूए लाहोर तक अपना जैसे हम लोग कारगिल में लाहोर तक पहुँच गया थे तो अगर भारत का सब लोग सब कर् nós पाकिस्तान अफ़निस्तान बंगलादेश किसी की वी टरेट्री को अधिक रहन कर लेता है इंकॉर्पोरेट कर लेता है तो उसके बाद वहां के नागरिक खुद भारत के नागरिक हो जाएंगे जैसे 1962 में जब फुद्दूचेरी को फ्रांस ने आजात किया तो उस इनके जो नागरिक थे वो सबके सब भारत के नागरिक हो गए चलते अपने नेक्ट स्लाइट की उड़ कि अब जो है कि सिट्जंशिप का लॉस कैसे होगा कोई तो यह भी जो प्रोविजन है यह भी लिया गया है सबसे पहले तो यहीं है कि रिनाउंसियशन का मतलब होता है अगर हिंदी में बात करें तो इसका मतलब होता है कि अगर कोई व्यक्ति फूल एज और कैपसिटी का है कि फूल एज का मतलब हो गया कि कि 18 येर का है होसो हवास में और कैपा सिटी का मतलब क्या हो गया कि अपनी होस में है कोई जबरदस्ती नहीं है होस में है और कोई जबरण इससे नहीं करवाया जा रहा है ठीक है तो वो व्यक्ति खुद ये घोसना कर सकता है कि मैं इंडियन सिर्जंशिप को रिनाउंस कर रहा हूं और उस उसके जितने भी छोटे बच्चे हैं तो उस समय तो भारत की नागरिकता उसके साथ उसकी चली जाएगी लेकिन जब ये बच्चा जो भारत का नागरिक अभी छोड़ा है वो जैसे ही 18 यहर्स का हो जाएगा तो वो क्या जाएगा अगर उसको मन है फिर भारत की नागरिकत जैसे ही वह 18-years का होगा जैसे एक्जांपल के तौर पर मालेते हैं जो विजय मालिया है ठीक है अभी तो यह फ्यूजिटिव केस में फ्यूजिटिव और इंडियन इंसॉलवेंसी केस तो इसमें क्या है यह संदिप्त है तो यह क्या है भागोड़ा है यह आरोपी है एक्यूजद है लेकिन अगर विजय मालिया मेहुल चौकसी इन सब को अपने होसो हवास में भी हैं और रेटीनियर से जादा के हैं इनको अग मालिये अगर छोटे हैं अभी वह इसे छोटे नहीं है लेकिन उदारन के तौर पर मैं समझा रहा हूं कि अगर इनके बच्चे अभी छोटे हैं तो यह क्या हो जाएंगे कि जैसे ही इनके बच्चे ठारा साल के होंगा और इनको मन करेगा कि इंडिया बहुत अच्छा खते हैं तो रहिं करसकते हैं फिर है अगर कोई विक्ति किसी दूसरे देश का पासपोर्ट कर रखे तक हुआ है यह आज़किन alum करता है तो अभी मेरे पास इंडिया का पासपोर्ट है तो अभी मैं इंडिया का नागरिक हूँ लेकिन कल को अगर परिस्तितिया बदली ती है या कुछ ऐसी घटनाए या अनुहनी होती है कि अगर अमेरिका या किसी मान लिए कि नेपाल के लिए नहीं अमेरिका के लिए या जाता है तो आटोमेटिक मैं इंडिया का शिट जंग नहीं रहूंगा ठीक है उसके लिए अलग से टर्माते हैं POI OCI तो यह सब आते हैं तो लेकिन वो भारत का मूल नागरिक नहीं होगा ठीक है इसको ध्यारा कि चलते हैं नेक्स स्लाइड की ओर जो तीसरा है कि डिप्रिव सब्सक्राइशन उसका नागरिकता खतम हो सकता है तो यह कंपल्सरी है सेंटर गोवल्मेंट के लिए कि कोई भी व्यक्ति अगर यह सब काम करता है जैसे फ्रॉड से सिटिजन्शिप को एक्वाइर किया है या डिस लाइलेटी केंश्यूशन यानि समिधान के प्रती जो है वो लॉयल नहीं है अनलॉफूल ट्रेट करता है स्मगलिंग करता है कि रिस्पॉंसिपल भी हैवियर करता है ठीक है वार के समय में तो उस समय या पांच साल अगर मालिए कि कोई व्यक्ति रेजिस्टर्ड से एक्वाइर किया है और अपने पांच साल के बाद या वो क्या ह है कि दो वर्स के लिए जेल की सजा किसी अने देश में काट चुका है तो भी यह क्या होगा भारत का नागरिक नहीं होगा या अगर यह समाने रूप से इंडिया से बाहर साथ साल तक लगातार रह गया तब भी यह क्या होगा भारत का नागरिक नहीं होगा ठीक है तो यह स साल की सजा पाचुकाओं किसी और देश में या साथ साल तक लगतार किसी और देश में तो भारत के नागरिक से डिप्राइब हो जाएगा वन्चीत हो जाएगा चलते हैं अपने नेक्स स्लाइड की ओर यह हम लोग का लाश्ट स्लाइड है जिसमें हम लोग कुछ टर्म हमेशा सुनते हैं कि NRI PIO फिर OCI ठीक है तो सबसे पहले तो यहीं जान लिए कि NRI का मतलब होता है नॉन रेजिडेंट इंडियन ठीक है PIO का मतलब होता है पर्सन ओफ इंडियन ओरिजिन और OCI का मतलब होता है ओवर सिटिजन ओफ इंडिया हिंडी में अगर इसकी बात करें तो इसका मतलब होता है और निमासी भारती यह इसका मतलब होता है भारतिये मूल का नागरिक भारतिये मूल का और इसका मतलब होता है समुंद्र पारिये मतलब जो समुंद्र के पार रहता है ठीक है तो NRI कौन लोग होते हैं कि वो सभी व्यक्ति वो सभी इंडियन सिटिजन जो और्डिनरली जो है इंडिया से बाहर गार रहे हैं वो व्यक्ति क्या होते हैं इनराई का लाते हैं फिक है इनके पास पासपोर्ट होता है इन्डियन पासपोर्ट होता है यह जब भारत आएंगे घुमने के लिए तो इनको किसी वीजा की यहःत नहीं होगी और यह भारत के नागरिक ही होते हैं ठीक है इसके बाद जो है PIO की बात कर लेते हैं तो कौन लोग PIO में आते हैं person of Indian origin तो ये इनकी नेशनलीटी जो होती है नेशनलीटी तो Indian होती है और ये इनके पास foreign passport होता है ठीक है इनको भारत आने के लिए वीजा लेनी परती है और 7 साल तक अगर ये भारत में रह जाते हैं तो उसके बाद ये भारत के नागरिक बन सकते हैं ठीक है अब इसके बाद जो OCI में कौन लोग आते हैं OCI में वैसे लोग रहते हैं जिनके पास एक OCI कार्ड है ठीक है जो दिया गया है इंडियन सिटिजन सी पेक 1955 के अंतरगत और इसमें संसुधन हुआ 2015 में इनको भारत आने के लिए कोई वीजा की ज़रत नहीं है जब तक चाहें ये लीव लॉंग उड़ा सकते हैं भारत में obile-out भी जाओ के ठीक है और इसके बाद अगर इनको भारत की नागरिकता लेनी होती है तो ये बारा मंस तक भारत में रहेंगे इसके बाद में रिजिस्ट्रेशन फॉर्म भढ़ेंगे और रिजिस्ट्रेशन के दुरू ये क्या हो सकते हैं भारत के नागरी हो सकते हैं ठीक बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि भविस में अगर कभी भी वीडियो आता है तो आपको असानी से मिल जाए और इसके लावाँ फ्रेंड्स मैं पॉलिटी के बाद में जियोग्राफी को भी इसी तरीके से और मैप के तुरू पूरे अच्छे से समझाऊंगा तो आप चैन के कैन अपट vallahi और मैं grape अच्छेसरI आता है तो आपको भी वे याँ